इसे बनाने के लिए एक पैन में तेल ले लेते हैं ये कटल मेरे पास है कच्चा कटल और कटे हुए पीसेज इसमें नमक और इसके साथ साथ हल्दी थोड़ा अद्रक का पेस्ट थोड़ा लसन का पेस्ट और दहीं जादा नहीं थोड़ी सी ये सारी चीजें इस कटल में मिक्स करने हैं अच्छा ये क्यों कर रहे हैं ये कटल को मैरिनेट मैं आपको बताता हूँ ये इसलिए ताकि इस कटल को हम फ्राइ कर सकें फ्राइ करने के बाद ये जो कटल है इसका इसको हम फ्राइ कर देते हैं चलिए जब तक ये फ्राइ होता है इसकी ग्रेवी हम बना लेते हैं तेल हमने गरम रख ही दिया है अब इसमें डालते हैं प्यास ग्रेटिड अनियन और ये डालें और इसे धून लेते हैं अच्छा जब तक ये फुनता है मैं आपको दिखा लेता हूं और क्या-क्या तयारी करनी है प्यास तो ग्रेट करके उसके अंदर चला गया गाजू को आप भिगो लें गाजू टुकडा ले लें आप और इसको भिगो कर इसकी फाइन पेस तयार कर यह जो प्यास है इसे एक दम लाल नहीं करना है पस हलका सा लाल होना शुरू नहीं हुआ कि हमने इसमें डाल दिया यह लसन की पेस्ट और यह अध्रक की पेस्ट अच्छा कहीं बार इतना यह ट्राय हो जाता है कि समझ नहीं आता कि मिक्स कैसे करें पोड़ा सा पानी दाल और उसके बाद इसे मिक्स करें लेकिन आपको वालूम है कि गरम तेल और पानी दियान से मिक्स करें और यह कैसे लग रहे हैं और अच्छे लग रहे हैं वाह यह मुझे लगता है कि प्राय हो चुके हैं और अब इसमें हम डाल देते हैं यह ट्रमाटो फ्यूरे अब इसमें डालते हैं कुछ मसाले खल्दी पाउडर धनिया पाउडर और उसके साथ साथ जीरा जब भी मसाले खास तो और उसे धनिया और जीरा जो है आप घर में भी रखते हैं तो भून कर फिर उसे पीसने उसके साथ साथ गरम मसाला पाउडर और तीखा करने के लिए लाल प्रिश यह सारी चीज़े डालने के बाद यह टिखे कर दिया मिक्स अब इसकी ग्रेवी में यह काजू की पेस्ट मुगला ही कटल बना रहे हैं तो थोड़े तो रिच हों गई लेकिन अगर इसमें से रिचनेस कम करनी हैं आपको यह नहीं चाहिए काजू का पेस्ट तो उसके बिना भी काफी अच्छा टेस्ट आता इसका इसमें डालते हैं दहीं दहीं के साथ साथ नमक नमक वा रंगी इतना अच्छा है इसका इसमें आप कुछ भी डालें वो चीज टेस्टी बनेगी बनेगी अभी इसमें हमने थोड़ा मावा डालना है खोया और चला दिया थोड़ा सा पानी काफी काड़ी ग्रेवी है ये थोड़ा पानी चला लें मिक्स करें इसे और इसे ये दीजिए अब ये जो कठल हमने फ्राइ किया है ये इसके अंदर अच्छा यदि आप चाहते हैं ये कठल जो है वो आप इसको दिशिंटीग्रेड ना हो तो उसके लिए इसके जो पीसिई रहती है तब ये डिसिंटीग्रेड नहीं होगा लेकिन नहीं कि आप ठोड़े चोटे पीसिस रखें आज कल के हिसाब से चोटे पीसिस बेटर दें अब इस कठल में इस ग्रेवी को कर दें मिक्स और यह जो ग्रेवी है यह ऐसे ही रखें थिक लटपटी बस अब इसको थोड़ी देर और पकने दें ताकि सारा मसाला कठल के अंदर तक चला जाए और उसके बाद इसमें कुछ नहीं करना अपनी पसंद की रोटी चपाती पराथा कुछ भी वनाएं और इस भड़िया से मुगलाई गटल को परोसें गर्मा करना ठंडाओं के मजा नहीं देगा लीजिए यह हो गया बन मुगलाई गटल तयार आप नोट करे इसके इंगिडियंच और उसके बाद इसका एगरी क्या पूगलाई जैक फ्रूट के लिए चाहिए 500 ग्राम कटल कटा हुआ नमक स्वादा अनुसार आदा छोड़ा चम्माज हल्दी पावडर एक वड़ा चम्माज चत्रक की पेस्ट एक वड़ा चम्माज लसन की पेस्ट तीन चोथाई कप दही, तीन वड़ा चम्माज तेल और तलने के लिए तेल, एक प्यास बारीक कटी हुई, एक चोथाई कप टमाटर की प्यूरे, एक वड़ा चम्माज हरा धनिया कटा हुआ, एक वड़ा चम्माज धनिया पावडर, दो छोड़ा चम्माज जीरा पावड एक चोड़ा चमच लाल मिर्च पाउडर, एक चोथाई कप काजू की पेस्ट और दो बले चमच खोया ग्रेट किया हुआ इसे बनाने के लिए कटल में नमत, आदा हल्दी पाउडर, अद्रक की पेस्ट, लसन की पेस्ट और एक चुथाई कप दही डाल कर इसे करीब 15 मिनट तक रखने अब एक कड़ाई में तेल गरम करके इस कटल को सुनेरा होने तक तल लें और किसी किचन डावल पर निकाल लें ताकि इसका एक्ट्रा तेल निकल जाए अब एक बरतन में तेल गर्म करके इसमें प्याज की पेस्ट डाल कर भुनें, इसमें लसन की पेस्ट, रद्रक की पेस्ट और थोड़ा पानी डाल कर भून लें झाल झाल